नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। महिलाओं पर अत्याचार लगातार बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन कोई इतना क्रूर कैसे हो सकता है? पति ने अमानवीयता की सारी हदें ही पार कर दी। पानीपत से एक ऐसी खबर आई है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। पानीपत के सनौली में एक महिला को उसके पति ने करीब डेढ़ साल से बाथरूम में बंद रखा है। उसे मारता पीटता और खाने को भी नहीं देता था। महिला संरक्षण अधिकारी ने जब उसे बाहर निकाला तो उसने सबसे पहले रोटी मांगी। पानीपत के सोनाली के गांव रिशपुर में एक महिला के साथ इतनी अमानवीयता की गई कि उसे टॉयलेट में ही बंधक बनाकर रखा जाने लगा। उसे दिन में एक बार भोजन के लिए बाहर निकाला जाता था। जिला महिला संरक्षण अधिकारी रजनी गुप्ता ने सनौली थाना पुलिस की मदद से महिला को मुक्त करवाया है। टॉयलेट से बाहर निकलते ही उसने सबसे पहले रोटी मांगी। नहलाकर दूसरे कपड़े पहनाए तो चूड़ियां और लिपस्टिक मांगी। टॉयलेट में बंधक रहने से अब उसकी टांगें भी सीधी नहीं हो पा रही हैं। आरोप है कि 35 वर्षीय रामरति को उसके पति नरेश ने करीब डेढ़ साल से टॉयलेट में बंधक बनाकर रखा हुआ था। महिला संरक्षण अधिकारी रजनी गुप्ता ने बताया कि एक सूचना पर मंगलवार को गांव रिशपुर वासी नरेश के घर पहुंची। पुलिस भी साथ रही। नरेश घर के बाहर दोस्तों के साथ ताश खेलता मिला। पत्नी रामरति के बारे में पूछा तो चुप रहा। सख्ती से पूछा तो घर की पहली मंजिल पर ले गया। उस टॉयलेट का दरवाजा खोल दिया जिसमें वह बंद थी। महिला के कपड़े गंदगी से लथपथ थे। शरीर हड्डियों का ढांचा बना हुआ था। बाहर निकलते ही उसने खाने के लिए रोटी मांगी। पुलिस ने दबाव बनाया तो नरेश ने ही रामरति को नहलाया। एक महिला ने भी उसकी मदद की। कपड़े बदलवा कर भोजन दिया गया। बंधन मुक्त होने की चेहरे पर खुशी दिखी। उसने पहनने के लिए चूड़ियां और होठों पर लगाने के लिए लिपस्टिक मांगी। अधिकारी ने बताया कि महिला की 17 साल पहले शादी हुई थी। उसकी 15 वर्षीय बेटी है। एक बेटा 11 और दूसरा 13 साल का है। हैरानी की बात तो यह है कि पिता उनके सामने मां को पीटता था, भूखा प्यासा टॉयलेट में बंद रख के रखता था, लेकिन उन्होंने कभी भी विरोध नहीं किया, ना कभी किसी से शिकायत की। पुलिस ने महिला एवं बाल संरक्षण अधिकारी रजनी गुप्ता की शिकायत पर पति के खिलाफ चार सौ अठानवे ए और 342 के तहत केस दर्ज कर लिया है। पति को गिरफ्तार कर पूछताछ की जा रही है। महिला को बुधवार को मेडिकल करवाया जाएगा।
द्वारा अपनी पत्नी को टॉयलेट में पिछले डेढ़ वर्षों से कैद करके रखा हुआ है, तो उस पर कार्रवाई करते हुए आज मैं अपने स्टाफ सहित मौके पर गई हूँ और जहाँ पे देखा जाके कि वाकई में ही जो सूचना थी वो सही थी और पति ने अपनी पत्नी को टॉयलेट में, चूँकि हमारे सामने दरवाज़ा खुलवाया गया, हमने खुलवाया और पत्नी जो है वो टॉयलेट में मिली और टॉयलेट में बंद थी और उसकी स्थिति हालत ऐसी थी कि वो चलने की स्थिति में नहीं थी और सूचना के मुताबिक वही पंद्रह बीस दिन में उसको खाना मिल रहा था। शारीरिक ढांचा ऐसा हो चुका था कि वो चलने की स्थिति में भी नहीं थी, लेकिन बातचीत से ये पता चला कि उसकी मानसिक स्थिति सही रही है और वह अपने बच्चों को पहचानती है, पति को पहचानती है, बच्चों के नाम तक बताए। उसने खुद हमें यह बताया कि वो कौन से गांव की रहने वाली है, उसके पिता का देहांत हो चुका है, उसके भाई का देहांत हो चुका है और अब सिर्फ माँ जिंदा है। और वो बार बार हमसे रोहतक में जाने को कह रही थी कि मुझे रोहतक जाना है, रोहतक जाना है। और जब बच्चों से बातचीत की गई और पति से बातचीत की गई तो उनका यही कहना था कि हमारी पत्नी की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, इसलिए हमने उसको टॉयलेट में बंद रखा हुआ है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.